सभी देश्वासियों को आदर पूरवक नवश्खार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महने से जादा समय बीद गया है कोरोना संक्रमन का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ ये आर्थिक पैकेज आत्मा निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संक्र से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सबके जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर सिती हर मौसम में देश वाज़ियों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्न बर्ग के लिए है जो इमानदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है कल्शे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी आज संकट के इस समय भारत की विवस्थाएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वरना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जेम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म के उस दायरे को व्यापक कर रहा है नई उंचाई देनी है ये रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान पी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महतोपोन फैसलों का एलान किया जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद